Hello friends, मैं हूँ रीना बिरादार और आप देख रहे हो Ghar ka khana। और घर के खाने में आज हम बनाएंगे aate ka halwa यानी कि आटे का शीरा। ये Gehun Ke Aate से बना एकदम Healthy नाश्ता है जिसे आप खाकर बहुत ही Healthy भी रह सकते हैं, साथ में teasty भी है। तो चलिए देर किस बात की, इसे हम बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए एक छोटी सी कटोरी मैंने ली है और इसमें लिया है गेहूं का आटा। इसी कटोरी से मैं एंड तक नाप रखूँगी। जो भी कटोरी आप ले रहे हो उसी कटोरी से एंड तक आपको इसका measurement लेना है। तो एक कटोरी यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है, इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और इसी कटोरी से हम पानी, घी और चीनी इसी कटोरी से नाप के लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आधा कटोरी घी ले लेते हैं। एक कप के लिए आधा कटोरी घी एकदम परफेक्ट measurement है। तो आप देख सकते हो इस तरह से मैंने लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे एक एक स्टेप हम करेंगे। सबसे पहले गैस के ऊपर हम इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। तो थोड़ा सा घी पैन में डाल दे। तो यहाँ पे नॉन स्टिक की कढ़ाई मैंने यूज़ की है और ये नॉन स्टिक की कढ़ाई में मैंने आधा घी डाल दिया है। आधा घी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब इस घी में हम डाल देते हैं गेहूं का आटा जो हमने measurement करके रखा हुआ था। और इसे अच्छे से रोस्ट करें, तब तक रोस्ट करें जब तक इसमें अच्छे से ब्राउन कलर ना आ जाए। इसमें से बहुत अच्छे से खुशबू आने लगेगी, आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छे से रोस्ट हुआ है या नहीं। सिर्फ हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी रोस्ट ना करें, नहीं तो ये हलवा बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। इतनी ही बात यहाँ पे याद रखें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत अच्छे से ये रोस्ट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं गर्म पानी। तो इसी कटोरी से हम डेढ़ कटोरी पानी इसमें डाल देते हैं। इसमें का घी मैंने दूसरी कटोरी में निकाल के रख दिया है, measurement के लिए ये कटोरी लगने वाली थी इसलिए। और डेढ़ कटोरी पानी मैंने इसमें डाल दिया है गर्म पानी। अब हमें इसे फटाफट हिलाना है, इसमें बिल्कुल भी गुठली ना बने इसका ध्यान रखें। अच्छे से इसे हिलाते हुए पूरी तरह से इसे एकदम स्मूथ पेस्ट की तरह से बना ले। तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी गुठली अपने आप बनेगी ही नहीं, लेकिन एक दू, एक दूसरी गुठली बची हुई है तो आप इसे इस स्पैचुला की मदद से इस तरह से स्मैश कर सकते हो। ऐसा करने से बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं बनेंगी। अब इसे थोड़ी देर हम इसी तरह से पकाएंगे। तो आप देख सकते हो तुरंत इसने पानी सोख लिया है, कढ़ाई ये छोड़ने लगा है। अब इस स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं आधी कटोरी चीनी। उसी कटोरी का मैंने नाप लिया है, आधी कटोरी से थोड़ी सी चीनी मैंने ज़्यादा डाल दी है ताकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा।
तो एकदम परफेक्ट नाप से यहाँ पे मैं ये बना रही हूँ। ये अगर सब आपने मेजरमेंट इसी तरीके से लिया ना तो ये सूजी का हलवा आपका कभी भी ख़राब नहीं होगा, इतना teasty बन के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे इसने कढ़ाई छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसी स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं बचा हुआ घी। घी ये पूरी तरह से सोख लेगा और बहुत ही अच्छा टेस्ट इसमें आ जाएगा। तो पूरा घी मैंने बचा हुआ घी इसमें डाल दिया है। अब हमें तब तक इसे अच्छे से हिलाते हुए पकाना है जब तक ये फिर से घी ना रिलीज़ करने लगे। ये अपने आप कढ़ाई भी छोड़ने लगेगा और घी भी रिलीज़ करने लगेगा। अब तो सोख लेगा पूरी तरह से घी। तो आप देख सकते हो तुरंत इसने घी सोखना शुरू कर दिया है और थोड़ी देर बाद फिर से ये घी रिलीज़ करेगा। तो इस तरह से इसे हिलाते हुए हल्का हल्का स्मैश करते हुए अच्छे से इसे पकाएं। जितना अच्छा आप इसे पकाएंगे ना उतना ही ज़्यादा teasty ये हलवा बनके रेडी हो जाएगा। ये शीरा खाने में बहुत ज़्यादा teasty लगता है। अगर इस तरह का शीरा आप प्रसाद के लिए बनाते हो ना तो सबको बहुत पसंद आएगा। तो आप देख सकते हो इसमें से घी रिलीज़ होने लगा है। इसका मतलब ये बहुत अच्छे से पक चुका है। तो इसे अब गैस की फ्लेम को हम कर देते हैं बंद और इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू इसमें से आने लगी है। अब इसी स्टेज में हम इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं इलायची पाउडर। इससे खुशबू भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद करके इसे सर्व करते हैं। तो है ना एकदम इजी और बहुत ही आसान recipe. तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। तो चलते हैं अब इसे सर्व करने के लिए। तो गैस के फ्लेम को मैंने कर दिया है बंद। अब ले लेते हैं एक सर्विंग प्लेट और इसमें सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्विंग प्लेट ली है। अब हमें इसमें ये निकालना है। आप देख सकते हो इसका कलर कितना अच्छा आया है। तो सोच सकते हो ये खाने में कितना teasty होगा। जब भी कोई मेरे घर में अचानक से कोई आता है तो मैं ये recipe ज़रूर ट्राई करती हूँ, क्योंकि एकदम परफेक्ट recipe है, आसान है और घर में ये सारी चीज़ें तो होती ही है। अचानक से कोई आया तो मीठा क्या बनाऊँ, ये बहुत बड़ा टेंशन होता है। तो ये recipe आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। बच्चों को क्या, बड़ों को क्या, हर किसी को ये पसंद आता है।
है ना एकदम इजी और बहुत ही बढ़िया रेसिपी और साथ में हेल्दी भी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा और ये रेसिपी आपको कैसी लगी comment box में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। ऊपर से मन चाहे ड्राई फ्रूट से आप इसे सजा लीजिएगा, बहुत अच्छा दिखेगा, खाने में भी हेल्दी बनेगा। तो ऐसे ही अलग अलग और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई नई रेसिपीज़ के साथ में। तब तक के लिए बाय।